इससे पहले कि मैं आपको हीट इंजन के बारे में बताऊं, एक दो तीन स्लाइड्स हैं जो कि ज़रूरी हैं सोशली, एथिकली एनर्जी को समझने के लिए और Energy Economics को समझने के लिए पर्टिकुलरली, जो कि फूड कैलोरीज से रिलेटेड हैं। जो मैंने पहले तो अज़राए मजाक बताई थी कि खाने में और के एफ सी के अंदर कितनी ज़रूरत होती है, लेकिन ये जो मामला है ये थोड़ा सा सीरियस मामला है अगर इसको आप समझें तो। काफ़ी डिस्ट्रीब्यूशन जो है फूड कैलोरीज का बहुत वाइड है, उसकी वजह से बहुत सारे सोशियो पॉलिटिकल प्रॉब्लम्स शुरू हो जाते हैं। इकोनॉमिक प्रॉब्लम्स की वजह से तो है ही ये सारा डिस्ट्रीब्यूशन का इशू, लेकिन उसको थोड़ा सा समझना पड़ेगा कि कहाँ पे हैं ये सारे ज़्यादातर। अब आप देखेंगे लिस्ट के अंदर नाम मुख्तलिफ मुल्कों के, तो आप ज़रा सोचेंगे इसके अंदर हमारा नाम कहाँ आता है और बाकी मुल्कों के नाम कहाँ आते हैं। तो हमारी जो इस वक्त तक पोजीशन है पाकिस्तान की हद तक के, वो it's not too bad, but distribution is still a problem. कुछ सोसाइटी के ऐसे हलके हैं जहाँ पे फरावानी फरावानी है और कुछ ऐसे हलके हैं जहाँ के बड़ी मुश्किल हो जाती है you know एक दिन का खाना मिलना। तो ये Diet Calories जो है उससे रिलेटेड है हीट इंजन से। तो हम भी इंजन है ना, आदमी का क्या है, खाना खाता है और काम करता है, that's perfect definition of an engine. तो इंजन को अगर खाना नहीं मिलेगा तो काम नहीं होगा, सीधी सीधी बात है। तो और जितना कम मिलेगा उतना कम <laughs> होगा। और जैसे मैंने आपको मुख्तलिफ किस्म के बताई थी कि इसकी एनर्जी इतनी, इसकी एनर्जी, इसकी एनर्जी इतनी, तो अगर जितना अच्छा खाएंगे उतना अच्छा काम होगा, ख़राब खाएंगे ख़राब <laughs> काम होगा। वो तो बड़ी सीधी सीधी सी फार्मूला है, कोई इतना मसला नहीं है। तो ये जो Diet Calories है ना, ये पर कैपिटा, पर ईयर और पर डे, जिस उसके हिसाब से जो भी आपने देखा मुख्तलिफ़ किस्म के चार्ट में मुख्तलिफ़ किस्म की चीज़ें दी हुई हैं। तो वर्ल्ड एवरेज जो है, अब ये बी टी यू में लेफ़्ट में है, कैलोरीज में राइट में है, ये देख लें आप। यू एस ए का जो है, जो हमें एवरेज चाहिए होता है ना आदमी को, आदमी को काम कर किस चीज़ के लिए ज़रूरत होती है कैलोरीज, काम करने के लिए, एक्सरसाइज करने के लिए, दो तीन जो भी हरकत होती है ना उसके लिए ज़रूरत होती है। और फिर बाकी दिल तो धड़कते ही रहता है ना, आप सोते भी हैं तो दिल धड़कता है, उसके लिए भी एनर्जी चाहिए होती है। तो वो एक you know relax time energy और एक काम करने के लिए एनर्जी, दो किस्म की एनर्जी होती है। वो टोटल मिला के उसको दो हज़ार से दो हज़ार दो सौ तक के पर डे कैलोरीज चाहिए होती हैं। ये एक एवरेज है, इसका ये मतलब नहीं कि हर एक आदमी को इतनी मिलती है, इसका ये मतलब नहीं कि हर एक आदमी के इतनी मिलनी चाहिए। अब आप देखेंगे लिस्ट में कुछ कम से गुजारा हो जाता है, किसका इससे बहुत ज़्यादा गुनाह में से भी नहीं होता। अमेरिका में देखें आप, बाईस सौ चाहिए, अब वो अठतीस सौ कैलोरीज पर पर्सन उस पर गुजारा है। Calories with a big C, इसका मतलब उसको हज़ार से ज़रब दें।
अठतीस सौ कैलोरी पे वो फ़ी शख्स उनका काम चलता है। Austria number two thirty seven hundred, Italy, China. लेकिन आप देखें, फ़र्क देखें आप ज़रा ऊपर वाले और नीचे वालों में, तो ये ऊपर वाली लिस्ट जो है ना, वो जो हमारी ज़रूरत है उसके दुगने के करीब पहुंच चुके हैं। तो उससे ओबिसिटी वगैरह बहुत बड़े प्रॉब्लम्स हैं वहाँ पे वेस्ट के अंदर। आ, ये पा, पाकिस्तान की जो है दो हज़ार है ना, अब आप दो हज़ार से हिसाब लगा लेंगे। अभी हम बढ़ बढ़ रही है, ये एक अच्छी बात है या गलत बात है इसका मुझे नहीं पता, लेकिन बहरहाल बढ़ी ज़रूर है कि हमारी जितनी पर कैपिटा कैलोरीज इनटेक जो है थोड़ी बहुत गनीमत हो गई है। अब वो नहीं पता, ये एवरेज है, एवरेज का मतलब ये कि इसका डिस्ट्रीब्यूशन क्या है वो एक बहुत ही अलग सी कहानी है जो कि मैं अभी नहीं समझा सकता इस कोर्स के अंदर। लेकिन बहरहाल सत्ताईस सौ कैलोरीज जो है वो काफ़ी बड़ी बात है, बाईस सौ बीस बाईस सौ के बजाय सत्ताईस सौ कैलोरीज हर शख्स को मिलना। अब वो कैलोरीज उसका भी है कि कहाँ से आती हैं। ये जैसे मैं आपको दिखाऊँ ये चीज़, ये एक कंपैरिजन है यूनाइटेड स्टेट्स का और चाइना का। मैं पाकिस्तान का भी कंपैरिजन आपको दिखाऊंगा एक मिनट के अंदर। लेकिन ये यहाँ पे देखें चाइनीज़ जो है ना, ये सीरियल कितना बड़ा उनका कंट्रीब्यूशन है सीरियल्स वगैरह के लिए। अब वो ऐसा कोई नहीं है, वो ज़्यादातर मीट या फैट जो है ना, वो सबसे बड़ा जो स्लाइस जो है वो मीट और फैट की है यूनाइटेड स्टेट्स के अंदर। तो वो उसी का रीज़न है कि इतना बड़ा उनका प्रॉब्लम होते हैं ओबिसिटी के और ये और उसके। चाइनीज़ हालांकि काफ़ी काफ़ी वो लोग भी मीट और फैट काफ़ी खाते हैं, लेकिन उनका सबसे बड़ा कंट्रीब्यूशन, सबसे बड़ा कंजम्पशन है वो सीरियल, ग्रेन्स वगैरह। चावल खाएंगे, ऑफ कोर्स चावल बहुत खाते हैं, लेकिन चावल में सारे कार्बोहाइड्रेट्स होते हैं, प्रो, प्रोटीन वगैरह कुछ नहीं होता। और उसके अलावा दालें वगैरह ये वो चीज़ें, वो सब सीरियल उसके अंदर आते हैं। लेकिन फिर भी बहुत बहुत ज़्यादा बैलेंस है जो आपको अमेरिकन व्हील जो आपको नज़र आ रहा है उसके हिसाब से। ये पाकिस्तान का है, इट्स नॉट बैड. मैंने जब इसको देखा तो मुझे बड़ी हैरानी हुई कि इतना बैलेंस कैसे हो गया। मेरा तो ख्याल था कि इसके अंदर हमारे पास सीरियल यकीनन वो गंदम और चावल का इस्तेमाल काफ़ी ज़्यादा होता है, उसका उसका उसके कुछ नुकसानात हैं ज़रूर, लेकिन वो इतना ज़्यादा नहीं है कि बिल्कुल आउट ऑफ प्रोपोर्शन हो जाए। और वो देखें कुछ थोड़ा सा चेंज होता है उसमें नज़र आ रहा है। उसके अलावा जो है दूध है, दूध की भी एक हमारे पास तो बहुत अच्छी चीज़ समझी जाती है कि दूध पीना, दूध तो अल्लाह मियाँ ने बनाया <laughs> दूध गाय के बच्चे के लिए है ना, जब वो बच्चा पैदा होता है तो उसको दूध आता है, वो बच्चे के लिए दूध आता है, वो हम इस्तेमाल करते हैं। हर शख्स में, हर इंसान के अंदर दूध की कुछ ना कुछ इंटॉलरेंस ज़रूर होती है, कुछ की ज़्यादा होती है, कुछ की कम होती है। तो वो जो हम लोगों के हिसाब, दही अलग चीज़ है, दही अगर बना लें तो वो फिर वो उसको वो हो जाता है, थोड़ा सा चेंज हो जाता है ना, तो वो एक लस्सी अगर पिए तो उसका काम दूसरे हैं। लेकिन दूध से कुछ लोगों को ज़रूर परेशानी होती है, पेट ख़राब होता है और ये और वो। लेकिन कमाल की बात है कि इतना बैलेंस जो है डाइट के अंदर, average on an average Pakistan में जो आपने दूसरे लोगों को देखा वहाँ पे किसी ने मीट बहुत ज़्यादा खा लिया, किसी ने सीरियल बहुत ज़्यादा खा लिए, लेकिन बहरहाल पाकिस्तानियों का थोड़ी सी डाइट फिर भी गनीमत है।
अब ये ऊपर वाले जो हैं वो, इनको तो मैंने आपको दिखा दिया था पहले ही, अमेरिका वाले और ये और वो। ये जो है नीचे वाले, इनमें देखें आप, ये जो एरिट्रिया वगैरह वाले नीचे जो है ना, अब उन, उन सारे में देखें ना, अलावा हेटी के जो कि नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में आता है, सारे अफ्रीका के अंदर ये कंट्रीज़ हैं, सारे के सारे। तो ये एक बड़ी अजीब सी बात है कि एक कॉन्टिनेंट में इतने सारे ममालिक हैं जिनकी जो फूड कंजम्पशन जो है वो ट्वेंटी टू हंड्रेड की बात की थी ना, ये तेरह चौदह सौ के ऊपर गुजारा कर लेते हैं, ये अगेन ऑन एन एवरेज। और यकीनन हमारा माशरा ऐसा नहीं है, हमारे से मुराद अफ्रीकन माशरा भी ऐसा नहीं है कि बिल्कुल यूनिफॉर्म डिस्ट्रीब्यूशन हो, कुछ लोगों को बहुत ज़्यादा है, कुछ लोगों को बहुत कम है। तो अगर इन पंद्रह सौ वालों में से कम जो होंगे वो कितने कम होंगे। तो ये एक बड़ी सी गंभीर सी बात है। तो ये जितनी भी एनर्जी पे हम बात करते हैं, खाने की एनर्जी हुई या दूसरी एनर्जी, जो एनर्जी अवेलेबिलिटी की बात होती है, वो फिर वो बहुत ही बड़ा पॉलिटिकल क्वेश्चन बन जाती है, जिसको हमेशा अपने दिमाग में रखा करें। अगर इस कोर्स तो हम Energy Economics की बात करें, लेकिन जब तक कि उसको माशरती वैल्यूज़ के साथ उसको इवेलुएट नहीं करेंगे तो फिर वो फिर आधी बात रह जाती है।